हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं उसके ऊपर मैं आपको बाद में बताऊंगा। उससे पहले मैं यहाँ पे आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे ये चार कैंडल स्टिक दिख रहा है और ये चारों कैंडल स्टिक का कलर क्या है, चारों कैंडल स्टिक कलर यहाँ पे आपको रेड दिखेगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे चारों कैंडल स्टिक का कलर रेड है। जब चार्ट पे आएंगे तो ये चीज़ आपको वहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। अब ये कैंडल स्टिक मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, ये डाउट आपके मन में आ रहा होगा, क्वेश्चन मन में आ रहा होगा। ये चार कैंडल स्टिक हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि जब भी मार्केट आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आता है, यानी मार्केट आपका रिवर्सल लेता है नीचे साइड की तरफ, डाउन साइड की तरफ, तो 10 में से 4 या 5 बार ये कैंडलस्टिक फॉर्म करता है, तब जाके मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ आता है। यानी अगर आपका मार्केट 10 बार नीचे गिरता है तो 4 या 5 बार ये कैंडलस्टिक फॉर्म करके आपको हिंट या इंडिकेशंस देगा, उसके बाद मार्केट आपको नीचे साइड की तरफ गिरता हुआ दिखेगा। हो सकता है कुछ लोग मेरी बातों पे यकीन ना कर रहे हो, आपका जो ये एटीट्यूड है कि किसी की बातों पे यकीन ना करना, वो एटीट्यूड आप बनाए रखना अगर आप स्टॉक मार्केट में बने रहना चाहते हो तो। किसी की बातों पे यकीन मत करो क्योंकि पैसा किसी और का नहीं, आपका है। अगर आप किसी की बातों पे यकीन करके पैसा मार्केट में लगाते हो तो लॉस किसी और को नहीं होगा, लॉस आपको होगा। इसलिए जो भी कोई बता रहा है, चाहे मैं बता रहा हूँ या कोई और बता रहा, उसको सबसे पहले आप खुद से चेक करो, खुद से वेरीफाई करो कि मेरे लिए ये जो बता रहा वो सूटेबल है या नहीं है, मैं इसके बेसिस पे काम कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। स्टॉक मार्केट में बहुत सारी चीज़ें काम करने के लिए, लेकिन सभी लोग उसके लिए फैमिलियर नहीं हो पाते, उसके लिए अडॉप्ट नहीं कर पाते। तो आप कोई एक चीज़ को पकड़ो जिसके लिए आप सूटेबल हो, जो आपके लिए सही काम कर रहा, फिर आप उसके बेसिस पे काम कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको आगे ले जा सकता है जब आप खुद से रिसर्च करोगे, खुद से पेपर टेस्टिंग करोगे और उसके बाद उसके बेसिस पे ट्रेड लोगे। तो कोई बोल दिया उसके बेसिस पे आपको ट्रेड नहीं लेना अगर आपको स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक बने रहना है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो चलिए अब मैं चार्ट पे आपको दिखाता हूं और उसके बाद आपको खुद से भी देखना है कि जो मैं बोल रहा हूं वो सही है या नहीं है। सही है तो फिर आप उसके बेसिस पे पेपर ट्रेडिंग कर सकते हो, उसमें कुछ डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सही नहीं है फिर भी आप हमें कमेंट करके बताओ कि मैंने देखा वो सही नहीं है। फिर मैं आपको बताऊंगा जो आपने देखा उसमें क्या कुछ गलती है या फिर सही देखा या फिर गलत देखा, उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन चारों कैंडल स्टिक को देखते हैं क्या वाकई मार्केट नीचे गिरने से पहले इन चार में से कोई एक कैंडल का फॉर्मेशन करता है। इससे पहले मैंने ग्रीन कैंडल के ऊपर वीडियो बनाया था जहां पे जब भी मार्केट आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जाता है, यानी मार्केट आपका रिवर्सल दिखाता है अप साइड की तरफ, तो वहां पे आपका इसका अपोजिट फोर बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन होता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं आई बटन पर क्लिक करके, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा। तो चार्ट पे चलने से पहले मैं अपने यूट्यूब चैनल पर ले जाना चाहूँगा और वो वीडियो दिखाना चाहूँगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो आप देख सकते हैं।
तो यहाँ पे आपको हमारे यूट्यूब पेज पे आना है, यूट्यूब के होम पेज पे आना, उसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा trend reversal candlestick pattern और नीचे भी आपको दिख जाएगा trend reversal candlestick pattern. आपको इस तरह का चार बुलिश कैंडल ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता हुआ दिखेगा। तो ये वीडियो भी आपको देखना है, ये भी आपको समझ जाएगा कि मार्केट जब भी आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जाता है तो आपका 40 टू 50 परसेंट टाइम्स ये चार कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन करता है, और जब मार्केट आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ गिरता है तो जो चार कैंडलस्टिक अभी मैंने आपको बताया था वो चार कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन होता है। चलिए चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं जो मैं बता रहा हूँ वो सही है या नहीं है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे चलते हैं और यहाँ पे जो हम चार्ट पे आए वो आपका निफ्टी का चार्ट है, देख सकते हैं निफ्टी का डेली चार्ट है। तो अगर आपको रिवर्सल फाइंड करना है तो आपको डेली चार्ट पे जाना पड़ेगा, क्योंकि रिवर्सल जो जनरली रहता है वो डेली चार्ट से अगर आप कम जाएंगे तो आपको एग्जैक्ट रिवर्सल का आइडिया नहीं मिल पाएगा, फिर वो ट्रेडिंग के लिए रिवर्सल हो जाएगा। यहाँ पे जो आपको रिवर्सल फाइंड करना वो स्विंग ट्रेडिंग के लिए यूज कर सकते हैं, इसको आप इसको आप इंट्राडे में इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे हम डेली चार्ट पे जा रहे हैं और डेली चार्ट पे अगर आप रिवर्सल फाइंड करते हैं तो वो आपका एक एक्यूरेट रिवर्सल होगा। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट कितनी बार आपका ऊपर से नीचे आया। देख सकते हैं पहली बार आपका यहाँ से ऊपर से नीचे आया, दूसरी बार आपका यहाँ पे आया, तीसरी बार यहाँ पे आया, चौथी बार यहाँ पे आया। और ये जो डेटा हम कब का ले रहे हैं, ये डेटा हम ले रहे हैं आपका अक्टूबर 2021 से, यानी अक्टूबर 2021 से लेके अभी तक का अप्रैल 2022 तक का डेटा ले रहे हैं। इसमें मार्केट आपका बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था, बहुत ज़्यादा न्यूज़ के बेसिस पर रिएक्ट किया था, बहुत ज़्यादा unexpected gap up gap down दिखाया है। तो अगर इस पीरियड में हम इस स्ट्रेटजी को सही साबित कर देते हैं, ये हमारा 50% भी एक्यूरेट हो जाता है, तो इसके बेसिस पे बहुत हद तक हम अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं और हमारा ट्रेड का जो एक्यूरेसी लेवल होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। तो मैं रेगुलर अपने वीडियो में बात करते रहता हूँ कि हम जो भी कुछ बात करते हैं, जिस भी टॉपिक पे डिस्कस करते हैं, हमारा मेन मोटो क्या रहता है कि हमारे ट्रेड को वो प्रॉफिटेबल बनाएगा या नहीं बनाएगा, हमारे एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करेगा या नहीं करेगा। कुछ एक तो हमें हेल्प मिलना चाहिए, आइदर वो एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करे या फिर हमारे प्रॉफिट को इंक्रीज करे, या फिर वो हमें प्रॉफिट दिलाए, या फिर हमें लॉस से प्रोटेक्ट करे, ट्रैप होने से बचाए। तो चलिए देखते हैं ये हमें क्या कुछ बताता है। तो यहाँ पे देखिए कितनी बार मार्केट गिरा है, अक्टूबर से लेके आपका अप्रैल मई तक का डेटा देखिए तो मार्केट आपका लगभग आपका फोर टाइम्स अपसाइड गया है और वहां से नीचे साइड की तरफ गिरा है। तो देखते हैं यहाँ पे हमें कितनी बार उस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिला है। तो यहाँ पे कई बार उस तरह कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिला है, लेकिन अगर आप स्क्रीन पे नेक्स्ट आई से देखोगे तो आपको नहीं दिखेगा। तो यही चीज़ आपको करना है कि जो चीज़ आपको नेक्स्ट आई से नहीं दिखता है वो कैंडल के अंदर घुसना है और उसके अकॉर्डिंग देखना है। तो मैंने लास्ट वीडियो में भी एक चीज़ डिस्कस किया था जिन लोगों को यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा मैं उनको एक वर्ड बोलना चाहूँगा, एक शब्द बोलूँगा, फिर उनको थोड़ा बहुत दिखने लग जाएगा, यानी थोड़ा बहुत वो काम करना स्टार्ट कर देंगे। कैंडल ब्लेंडिंग वो बहुत ज़बरदस्त टेक्निक है जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप दो या दो से ज़्यादा कैंडल को एक साथ ब्लेंड करके ज्वाइन करके देखोगे तब आपको उन चार में से कोई एक कैंडल का फॉर्मेशन आपको हर एक जगह देखने को मिल जाएगा। आपको 50% टाइम्स यहाँ पे आपको उस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा। और कई कई बार हम आगे और भी एग्जांपल लेंगे तो आपको उस तरह का सिंगल कैंडल स्टिक भी दिख जाएगा, लेकिन कई कई बार आपको पाँच छः कैंडल, दो तीन कैंडल को ब्लेंड करना पड़ेगा, तब जाके आपको उस तरह का फिगर समझ में आएगा। तो यहाँ पे जहाँ पे मार्केट आपका ऊपर से नीचे आया, सबको एक एक करके यहाँ पे हम डिटेल से समझते हुए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम इस पॉइंट के ऊपर बात करना चाहेंगे, इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे जूम कर देते हैं ताकि आपका विजिबिलिटी सही रहे। सबसे पहला एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, मार्केट आपका 18 अक्टूबर के आसपास यानी तो 20 अक्टूबर के आसपास अपसाइड बनाया था, उसके बाद आपका वापस से नीचे गिरा है। तो यहाँ पे कुछ हिंट दिया या नहीं दिया। अब इसमें क्या, इसमें हमें एक टर्म एंड कंडीशंस को फॉलो करना रहता है, वो चीज़ आपको ध्यान देना पड़ता है। ग्रीन कैंडल बना है, ग्रीन कैंडल के बाद हमें क्या चाहिए, एक सॉलिड सा रेड कैंडल। यहाँ पे सॉलिड सा रेड कैंडल बना है, लेकिन हमें एक और चीज़ चाहिए होगा क्या, जो रेड कैंडल है उसका क्लोजिंग ग्रीन कैंडल से नीचे होना चाहिए। यानी यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, इससे नीचे हमें रेड कैंडल का क्लोजिंग चाहिए। ये कैंडल क्लोजिंग नहीं दिया तो हम इंतजार करेंगे एक और रेड कैंडल बनने का और उसका क्लोजिंग उससे नीचे होना चाहिए। तो इसके बाद रेड कैंडल बनाया, इसका क्लोजिंग नीचे दिया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक दो तीन चार, इन चार कैंडल को ब्लेंड करके एक साथ देखेंगे कि जो कैंडल मैं आपको स्क्रीन पे दिखाया था उन चारों में से कोई एक कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। चलिए इन चारों को ब्लेंड करते हैं। कैंडल ब्लेंड करने का टेक्निक आप हमारे वीडियो देख के समझ गए होंगे, नहीं तो पहला कैंडल का जो ओपनिंग पॉइंट रहता है वो लास्ट कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट और बीच में जो हाई और लो बना है उसके बेसिस पे करते हैं। तो देखिए ये कैंडल आपका ओपन कहाँ पे हुआ है, ये कैंडल ओपन यहाँ पे हुआ है और ये वाला कैंडल क्लोजिंग दिया है इसी के आसपास, यानी ये कैंडल का आपका बॉडी बन गया। और बॉडी हमेशा ध्यान रखना रेड बॉडी बनेगा, क्योंकि वहां पे जो भी कैंडल बना था चारों का बॉडी कैसा था, रेड था। तो यहाँ पे कैंडल का कलर हमेशा क्या होगा, रेड होगा। इसीलिए हमने क्या लिया है कि रेड कैंडल का क्लोजिंग आपका ग्रीन से नीचे होना चाहिए, तभी रेड बनेगा। देखिए ये बॉडी रेड बन गया, नीचे में छोटा सा यहाँ पे हमें टेल देखने को मिलेगा और ऊपर में आपको अच्छा खासा टेल देखने को मिलेगा। ये कैंडलस्टिक उन चार में से एक कैंडलस्टिक है, इसको आप चाहो तो ग्रेव स्टोन डोजी भी बोल सकते हो, वो कैंडलस्टिक है। तो यहाँ पे हमने चार कैंडलस्टिक को एक साथ एक जगह बुला के पूछा कि भाई तुम्हें क्या लगता है मार्केट किस तरफ जा रहा है।
तो चारों ने एक साथ बताया कि मार्केट आपका यहाँ से नीचे साइड की तरफ जाना, जबकि अगर आप अकेले अकेले से जाके पूछोगे तो कोई क्लियर कट इंडिकेशंस नहीं मिलेगा। ये दो तो बोल रहा सेल करो, लेकिन इस दो से हमें उतना कुछ हिंट नहीं मिल रहा है। लेकिन जब चार को एक साथ कंबाइन कर दिया तो हमें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिल गया कि आपको सेल साइड की तरफ जाना ही जाना है। और यहाँ पे मार्केट ने आपको हिंट दे दिया मार्केट गिरने से पहले। तो अगर आपका यहाँ पे लॉन्ग पोजीशंस रहता है तो लॉन्ग पोजीशंस को आप एग्जिट कर सकते थे, या नहीं तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते थे। यानी यहाँ पे आपको ये सही एग्जिट पॉइंट दिखा दिया, यानी आपको ये प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर दिया। पहला बेनिफिट इससे ये हुआ। दूसरा बेनिफिट क्या हुआ, इतना गिरावट के बाद आप सोच रहे होंगे कि मार्केट रिवर्सल लेगा, हमें बाई करना चाहिए। तो जो भी लोग इस लेवल के आसपास बाई करने के बारे में सोच रहे थे वो क्या होते, वो अल्टीमेटली यहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं। और यहाँ पे भी मार्केट रुका है, यहाँ पे भी आपको बाई नहीं करना था अगर आपको इसके बारे में आइडिया हो गया होगा या फिर मिल गया होगा तो, तो यहाँ पे आप ट्रैप होने से भी बच सकते थे। तो डुअल बेनिफिट मिल रहा है आपको, प्रॉफिट मैक्सिमाइज करके दे रहा है, यानी परफेक्ट आपको एग्जिट पॉइंट बता रहा, मार्केट नीचे साइड की तरफ कब आएगा, यानी मार्केट में रिवर्सल कब आएगा वो आपको बता रहा, ट्रैप होने से बचा रहा और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर रहा। तो यहाँ पे हमें मल्टीपल प्रॉफिट आपको मिलता हुआ दिख रहा है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे आते हैं। अगली बार जहाँ पे मार्केट आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ गिरा था वहाँ पे क्या कुछ हुआ था। दूसरी बार देखिए यहाँ पे गिरा था और रेजिस्टेंस लेवल के पास भी होना चाहिए। अगर रेजिस्टेंस लेवल के पास रहता, जैसे सत्रह छः सौ, ये भी आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल है और रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। और देखिए मार्केट आपका यहीं से वापस लौटा है। तो ये चीज़ अगर रेजिस्टेंस लेवल के पास हो रहा है तो यहाँ पे हमें और कॉन्फिडेंस देता है कि मार्केट वहाँ से नीचे लौटेगा ही लौटेगा, फिर ट्रैप होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। देखिए दूसरी बार मार्केट ने अपसाइड मोमेंटम दिखाया, फिर यहाँ से नीचे साइड की तरफ गिरा। तो पहला आपका ग्रीन कैंडल है, उसके बाद हमें क्या चाहिए था, रेड कैंडल चाहिए था, अच्छा खासा बॉडी वाला रेड कैंडल मिला। उसका क्लोजिंग हमें क्या चाहिए था, ग्रीन कैंडल से नीचे, हमें क्लोजिंग ग्रीन कैंडल से नीचे मिला। अब इन दोनों को यहाँ पे हम ब्लेंड करते हैं, देखते हैं कि हमें उन चारों में से कोई एक कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो अगर आप इसको ब्लेंड करोगे तो पहला कैंडल आपका ओपन हुआ है यहाँ पे और दूसरा कैंडल क्लोजिंग दिया आपका यहाँ पे, तो ये कैंडल का बॉडी बन जाएगा, नीचे में छोटा सा टेल रहेगा और ऊपर में अच्छा खासा आपको टेल देखने को मिलेगा। देखिए ये आपका इन्वर्टेड हैमर टाइप कैंडल बना है। आपको कैंडल स्टिक का नाम याद नहीं रखना है क्योंकि आपको यहाँ पे कोई एग्जाम क्लियर नहीं करना है। कैंडल स्टिक का नाम याद रखने से अगर आपको प्रॉफिट बन जाएगा तो मैं आपको 1000 कैंडल स्टिक का नाम बता दूंगा, उसको आप याद करके मार्केट में प्रॉफिट बना सकते हो तो बना लो, नहीं बना पाओगे आपको कैंडल स्टिक के कैरेक्टरिस्टिक्स को समझना है कि वो हमें बताना क्या चाह रहा है, उसका नाम क्या उससे हमें मतलब नहीं है, वो हमें कहना क्या चाह रहा है वो आपको समझना और वही चीज़ आपको यहाँ पे प्रॉफिट बना के देगा। तो यहाँ पे आपको कैंडल स्टिक के कैरेक्टर को समझना है, नाम याद है तो अच्छी बात है, नहीं भी याद है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैंडल कलर रेड है, देखिए चार कैंडल में से एक कैंडल बना है, उसके बाद मार्केट देखिए कहाँ जबरदस्त आपका नीचे साइड की तरफ डाउनफॉल मूव दिखाया, यानी मार्केट आपका लगभग 50% टाइम्स ऐसा हिंट दे देता है जब भी मार्केट गिरने वाला रहता है, इस तरह का फॉर्मेशन आपको इस तरह का कैंडल बना के आपको दिखा देगा। अगला एग्जाम्पल देखते हैं।
देख सकते हैं हम लगातार चार्ट पे आगे बढ़ रहे हैं। मार्केट जब भी आपका अपसाइड मोमेंटम दिखाया, जब भी आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास गया, अब देखिए मार्केट आपका ऊपर गया और रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे कहाँ था, 18,300 करीब यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल था। और रेजिस्टेंस लेवल के पास क्या हुआ, ग्रीन कैंडल बना, उसके बाद रेड कैंडल बना। रेड कैंडल कैसा होना चाहिए, सॉलिड होना चाहिए और क्लोजिंग ग्रीन कैंडल से नीचे होना चाहिए, वो यहाँ पे भी हुआ है। तो दोनों कैंडल को हम ब्लेंड करके देखते हैं कि क्या यहाँ पे हमें नीचे साइड की तरफ जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। पहला कैंडल आपका ओपन हुआ है यहाँ पे और दूसरा कैंडल क्लोजिंग दिया है आपका इसके करीब। तो ये आपका कैंडल का क्या हो जाएगा, बॉडी बन जाएगा कैंडल का, छोटा सा टेल और ऊपर में अच्छा खासा टेल दिखेगा। तो ये आपका जो फोर्थ वाला कैंडल था इस साइड में, वही वाला कैंडल यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। मैं यहाँ पे आपको एक बार वापस से दिखा देना चाहूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो कैंडल स्टिक फॉर्म हुआ है ये फोर्थ वाला कैंडल स्टिक है और ये चार कैंडल स्टिक आपको कंटिन्यूसली फॉर्म होता हुआ दिख रहा है जब भी मार्केट आपका रिवर्सल लेता है। तो वापस से चलिए चार्ट पे चलते हैं और ये चारों कैंडल स्टिक आपको ध्यान रखना है। और इसके बेसिस पे ट्रेड लेने का मल्टीपल तरीका, आप ऑप्शंस में ट्रेड ले सकते हो, यहाँ पे पुट ऑप्शंस बाय कर सकते हो या फिर राइटिंग करते हो तो यहाँ पे आप अठारह तीन सौ से ऊपर का कॉल ऑप्शंस आप राइट कर सकते हो, फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो सेल कर सकते हो। इस तरीके से आप मल्टीपल ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हो। यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस आपके पास रहते हैं, वो आप इजीली डिसाइड कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे की तरफ आया, नीचे से थोड़ा बहुत बाउंस बैक दिखाया, ये छोटा बाउंस बैक था और यहाँ से फिर प्राइस नीचे गया, लेकिन नीचे गिरने से पहले यहाँ पे हमें हिंट मिलता हुआ दिखा और ये हिंट को आप लाइव मार्केट में भी पकड़ सकते हो। इसके बाद वाला कैंडलस्टिक का कोई काम नहीं है, आपको जो कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने बताया था, ग्रीन कैंडल के बाद रेड कैंडल फॉर्म होना चाहिए, रेड कैंडल का क्लोजिंग ग्रीन कैंडल से नीचे होना चाहिए, रेड कैंडल का बॉडी सॉलिड होना चाहिए, अच्छा खासा बॉडी होना चाहिए। देखिए सारा कुछ कैरेक्टर फॉलो किया, उसके बाद हम कैंडल ब्लेंड करेंगे और यहाँ पे अगर हम कैंडल ब्लेंड करते हैं तो ये आपका ओपन हुआ है यहाँ पे और ये आपका क्लोज दिया है यहाँ पे, यानी ये कैंडल का बॉडी बन जाएगा, नीचे में आपको छोटा सा टेल दिखेगा और ऊपर में आपको थोड़ा ज़्यादा टेल दिखेगा, यानी ये भी आपका फोर्थ वाला कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ जो कि मैंने आपको बताया था। और उसके बाद मार्केट नीचे गिरा, यानी जब भी मार्केट आपका नीचे गिर रहा है इस तरह का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन कर ही रहा है। लेकिन ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं ये हंड्रेड परसेंट टाइम्स करता ही करता है, ये मैं बोल रहा हूँ कि ये फिफ्टी परसेंट टाइम्स ऐसा करेगा। अभी हो सकता है बाई चांस यहाँ पे मैक्सिमम टाइम्स हमें दिख रहा है, लेकिन आप इसको मान के चले कि मार्केट अगर आपका दस बार ऊपर से नीचे गिरेगा तो पांच ही बार इस तरह का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन करके आपको नीचे साइड की तरफ गिरेगा। और कई बार ये आपका सिंगल कैंडलस्टिक बताएगा, लेकिन कई बार आपको कैंडल को ब्लेंड करना पड़ेगा और जो मैं आपको ब्लेंडिंग का टेक्निक बताऊं उसके जरिए आप फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो मार्केट में नहीं दिख रहा वो देखना पड़ेगा, तब जाके मार्केट आपको प्रॉफिट देगा, अदरवाइज मार्केट से प्रॉफिट निकालना बहुत मुश्किल है, आप इजीली प्रॉफिट नहीं निकाल सकते हैं। अगले एग्जाम्पल की तरफ हम फोकस करते हैं, देखते हैं अगली बार कब ऐसा कुछ हुआ। यहाँ पे देखिए मार्केट आपका ऊपर की तरफ जा ही रहा, अपसाइड मोमेंटम कंटिन्यू है, अपसाइड मोमेंटम कंटिन्यू है। अब यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे ग्रीन कैंडल है और मार्केट कहाँ पे आया, रेजिस्टेंस लेवल के पास आया है, यानी 18,100 करीब आया। 18,000 भी आपका रेजिस्टेंस लेवल था, वहाँ पे भी देख सकते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ आप ट्राई कर सकते हो, इससे पहले भी आप देख सकते हो, इससे पहले यहाँ पे भी आप चाहो तो यहाँ पे भी ये काम कर सकते हो। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, ग्रीन कैंडल चाहिए, उसके बाद रेड कैंडल होना चाहिए, उसका क्लोजिंग रेड कैंडल से नीचे होना चाहिए। तो यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना, रेड कैंडल बना, क्लोजिंग उसके नीचे नहीं हुआ है। वापस से आपका ग्रीन कैंडल बन गया, इसके बाद आपका रेड कैंडल बना है, लेकिन रेड कैंडल क्लोजिंग कहाँ पे होना चाहिए था, इसके नीचे होना चाहिए था, नहीं हुआ है। तो ये कैंडल ब्लेंडिंग का टेक्निक यहाँ पे हम फॉलो नहीं करेंगे क्योंकि हमारे क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे हम और अप साइड की तरफ जाएंगे, इसलिए यहाँ पे हम ऊपर साइड की तरफ आए हैं। तो यहाँ पे देखिए ये आपका जबरदस्त ग्रीन कैंडल है, उसके बाद रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, लेकिन क्लोजिंग क्या चाहिए, हमें इससे नीचे चाहिए। उसके बाद अगला रेड कैंडल बना, क्लोजिंग इसके नीचे दिया, तब हम तीन कैंडल को ब्लेंड करेंगे। ये ओपन हुआ है इसके करीब और क्लोजिंग भी लगभग आपका यहीं पे दिया है। उसके बाद नीचे में छोटा सा टेल और ऊपर में अच्छा खासा टेल, यानी ये भी आपका ग्रेव स्टोन डोजी बना है। और उसके बाद प्राइस देखिए आपका ज़बरदस्त नीचे साइड की तरफ गिरा है। तो इस तरीके से आप मल्टीपल एग्जांपल देख सकते हैं जहां पे आपको इस तरह का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम कुछ और एग्जांपल दूसरे स्टॉक्स में देखते हैं। यहाँ पे हम एक और चार्ट पे आते हैं और ये जो चार्ट है निफ्टी फिफ्टी का दिग्गज कंपनी टीसीएस का डेली चार्ट है। इसके भी डेली चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे भी देखिए हम कहाँ पे आ रहे हैं, सितंबर से आ रहे हैं। यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया है और इसके बाद यहाँ पे देखिए सिंगल कैंडलस्टिक बनाया, जो चार कैंडलस्टिक मैंने आपको बताया था उसमें से एक कैंडलस्टिक यहाँ पे दिखा, उसके बाद आपका प्राइस नीचे साइड की तरफ गिरा, उसके बाद एक और बार यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है। लेकिन आपको लेवल भी देखना कहाँ फॉर्मेशन हुआ है, रेजिस्टेंस लेवल के पास, यानी 4000 इसके लिए जबरदस्त रेजिस्टेंस लेवल था, वहीं पे फॉर्मेशन हुआ है। और रेजिस्टेंस लेवल के पास अगर फॉर्मेशन हो रहा है तो आपको क्या करना है, रेजिस्टेंस लेवल से थोड़ा सा ऊपर एसएल लगा के आपको यहाँ पे सेल साइड की तरफ चले जाना है। और देखिए यहीं पे अगर आप सेल साइड की तरफ चले जाते हैं, उसके बाद मार्केट आपका इसी करीब घूमता रहा, आपके पेशेंस को चेक किया है, बहुत सारे लोग यहाँ पे निकल जाएंगे। तो यहाँ पे आपके मार्केट के साइकोलॉजी को भी समझना है। सिंगल कैंडलस्टिक बना दिया तो इसको आइडेंटिफाई करना आसान है, आसान है इसलिए आपको उतनी आसानी से मार्केट कभी पैसा देगा नहीं। यहाँ पे आपको क्या किया, यहाँ पे आपको अच्छा खासा टाइम स्पेंड करवा दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग आपका 15 सितंबर से लेके लगभग आपका 11 अक्टूबर तक, यानी एक महीने के करीब आपका इसी रेंज के करीब टीसीएस मूव करता रह गया, नीचे गिरा नहीं, ऊपर नहीं जा सकता क्योंकि हमें इस तरह का रेड कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल गया था जो कि इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा। उसके बाद अल्टीमेटली आपका मार्केट नीचे गिरा है, इसलिए अगर ये रेजिस्टेंस लेवल के पास बनता है तो आपके लिए एक परफेक्ट स्टॉप लॉस बन जाता है। रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर स्टॉप लॉस रख दीजिए, स्टॉप लॉस हिट होने के कोई चांसेस ही नहीं रहते, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और फिर मार्केट जबरदस्त नीचे गिरा, आप अच्छे खासे प्रॉफिट बना सकते हैं। उससे पहले यहाँ पे भी आप प्रॉफिट बना सकते हैं क्योंकि ऑल द वे प्राइस आपका 200 से 250 पॉइंट का भी गिरावट दिखाया था। यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते थे, लेकिन अगर आप चाहो तो और ज़्यादा वेट करके नीचे साइड की तरफ भी जा सकते थे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो जब भी इस तरह कैंडल स्टिक का फॉर्मेशन होता है, चाहे आपका सिंगल हो या फिर कैंडल को ब्लेंड करके हो, मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ जाता है या फिर थोड़ा बहुत वो हमें हिंट दे देता है। यहाँ पे आप टीसीएस में और एग्जांपल देख सकते हो। देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ ही जा रहा है और यहाँ पे भी ऊपर से नीचे गिरा है, तो आपको यहाँ पे ग्रीन कैंडल फॉर्म किया, उसके बाद हमें सॉलिड रेड कैंडल चाहिए, क्लोजिंग उसके नीचे चाहिए हुआ है। अगर दोनों कैंडल को ब्लेंड करते हैं तो ओपनिंग पे भी यही है और क्लोजिंग भी यही है, नीचे में टेल है छोटा सा और ऊपर में आपको यहीं तक होगा। इसको मैं वापस से बना देता हूँ। तो ये भी आपको उसमें से एक कैंडल स्टिक दिख रहा है, जो चार कैंडल स्टिक मैंने बताया था उसमें से एक कैंडल स्टिक यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे भी आपको वही तरह का कैंडल स्टिक बनेगा। तो आगे भी आप देख सकते हो जब भी मार्केट आपका अपसाइड मूव दिखाता है और अपसाइड मूव दिखाने के बाद रेजिस्टेंस लेवल के पास जाता है, हर एक बार देखिए कहाँ पे गया, रेजिस्टेंस लेवल के पास, जो कि आपका 4000 करीब है। इससे पहले भी वहीं के करीब गया था, वहाँ से वापस लौट रहा था, ये भी रेजिस्टेंस लेवल के पास गया और वहाँ से नीचे गिरने का हिंट दे दिया है। तो आपको एक रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना, उसके आसपास अगर ये बनता है तो हमें और ज़्यादा कंफर्मेशन मिलता है, फिर इसके चांसेस और ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं, फिर इसका एक्यूरेसी लेवल और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो आपको यूट्यूब पे इस तरह के वीडियो बहुत सारे मिल जाएंगे कैंडलस्टिक के ऊपर, लेकिन इस तरह से आपको कोई नहीं बताएगा जहां पे आपको कैंडल ब्लेंड करके, यानी जो आपको नेक्स्ट आई से नहीं दिखता है वो आपको देखना पड़ेगा। और ये जो भी कुछ बताएगा ये आपको पेड कोर्स में बताएगा, फ्री में आपको कोई नहीं बताएगा। मैं यहाँ पे आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन फ्री में दे रहा हूँ। बस एक ही रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, और ये वीडियो अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ताकि वो भी सही जगह पर एग्जिट कर पाए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।